मैं हूं Sarojini Das, आप सभी को सरस्वती एकेडमी में स्वागत है। चलो आज मैं लाई हूँ वही स्टैंडर्ड सिक्स के Hindi Surabhi Newlearnwell book के एक नया चैप्टर, चैप्टर थर्टीन कृष्ण लीला का। आ, मैं आ, जो भी क्वेश्चन आंसर था, लॉन्ग क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन दोनों को ख़त्म कर ली हूँ। आप अगर नहीं पता है आप लोगों को तो सेक्शन में चेक कर लीजिए मेरी आईडी पे, आपको मिल जाएगा सारे वीडियोस और अपडेट्स। Then आज मैं चैप्टर फोर्टीन पढ़ाने वाली हूँ, तो आइए जानते हैं चैप्टर फोर्टीन क्या है और उसके क्वेश्चन आंसर के बारे में जानते हैं। तो चलो चैप्टर फोर्टीन निकालो जल्द से जल्द। तो ये देखो आ गया चैप्टर फोर्टीन। चैप्टर फोर्टीन के नाम है, टॉपिक का नाम शेर शिवाजी। तो पाठ के बारे में हम लोग ये जानेंगे कि यहाँ पर क्या दी गई है। यहाँ पर ये एक एकांकिक है जो कि एक गल्प भी कह सकते हो, एक बस कहानी, कहीं से बस छोटा सा कहानी लाए हैं। तो शिवाजी की निर्भीकता और स्वाभिमान की झांकी प्रस्तुत करती है इस कहानी में। और मुगल बादशाह औरंगजेब द्वारा कैद कर लिए जाने पर भी शिवाजी उसकी ताकत के सामने झुके नहीं है। अपनी हिम्मत और सूझबूझ पर पूरा विश्वास रखते हैं। उन्होंने अपने स्वाभिमान की रक्षा की है। तो यहाँ पर शिवाजी है, राम सिंह है, दोनों के कैरेक्टर पे गई है। और शिवाजी एक बहुत ज़्यादा जो बोलते हैं साहसी राजाओं में से थे, साहसी थे और बहुत ही स्वाभिमान लोग खुद को बनाए थे, स्वाभिमानी, बहुत हिम्मत रखते थे, कोई भी काम हो सूझबूझ के ही काम करते थे और अपने काम पे वो बहुत ज़्यादा विश्वास भी रखते थे। तो इसका हम लोग आज क्वेश्चन आंसर डिस्कशन करेंगे। तो पहले चलो क्वेश्चन आंसर के सेक्शन में। तो ये देखो, अभ्यास करने से पहले कठिन शब्द का अर्थ जान लो। आभारी का मतलब है कृतज्ञ, पिता तुल्य यानी कि पिता के समान जो होते हैं, उत्तेजित यानी कि बहुत ज़्यादा क्रोध करना, क्रोधित हो जाना, प्रतिष्ठा यानी कि इज्जत, सराहनीय प्रशंसनीय, गुरुजन बड़े लोग, कोर्निस तीन बार झुककर सलाम करना, विवशता यानी कि लाचारी, आशंका यानी कि संदेह, बीड़ा उठाना, किसी काम का उत्तरदायित्व लेना या फिर संकल्प करना कुछ, अभिलाषी चाहने वाला या फिर इच्छुक। Then आ जाओ अभ्यास के तरफ। अभिव्यक्ति मूल्यांकन।
तो यहाँ पर जो श्रुतलेख दी गई है ये तो पता है आपको। मौखिक प्रश्न हम लोग बाद में डिस्कशन करेंगे, जब मैं लॉन्ग क्वेश्चन का पार्ट लाऊंगी पार्ट टू में, तब मैं ये डिस्कशन कर लूँगी। आज सिर्फ शॉर्ट क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे, तो चलो शॉर्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर then second दी गई है मिलन कीजिए, यानी कि आपको मैच करना है। शिवाजी, राम सिंह, राजा जय सिंह, बादशाह सलामत, मुगल बादशाह औरंगजेब, मिर्जा साहब, दक्षिण का शेर, राजा जय सिंह का पुत्र। तो शिवाजी हो जाएगा दक्षिण का शेर, राम सिंह राजा जय सिंह का पुत्र, राजा जय सिंह, मिर्जा साहब, बादशाह सलामत, मुगल बादशाह औरंगजेब। Then आ जाओ पाठ बोध के तरफ। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। मैं उनका अपने एक गुरुजन के रूप में सम्मान करता हूँ। जो व्यक्ति महान कार्य करने का बीड़ा उठाता है उसे महान संकटों के लिए भी तैयार रहना चाहिए। मैं सम्राट की समानता का अभिलाषी हूँ। मैं आप लोगों की शुभकामना के लिए कृतज्ञ हूँ। जहाँ महिलाओं की प्रतिष्ठा होगी, बच्चों के विकास की समुचित व्यवस्था होगी। Then लिखित प्रश्न लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय बाद में करूंगी, जब मैं लंकुशीन का पाठ लाऊंगी, पहले से बोल चुकी हूँ। Then किसने और किससे कहा है, आप उस अपमान को कुछ दिनों के लिए भूल जाते और अनुकूल परिस्थिति की प्रतीक्षा करते। राम सिंह ने शिवाजी से कहा है, उन्होंने आपको ऐसा स्थान दिया, ख नंबर, जिसके लिए बड़े बड़े राजा महाराजा तरसते हैं। ये वाक्य राम सिंह ने शिवाजी से बोले हैं। क्या आप ऐसे राष्ट्र के निर्माण में मेरी दाहिनी भुजा बनना नहीं चाहेंगे? ये वाक्य शिवाजी ने राम सिंह से। इसके रहते साक्षात काल भी मेरा बाल बांका नहीं कर सकता, शिवाजी ने राम सिंह से कहा था। Then next page के तरफ आ जाओ। व्याख्या परक प्रश्नों में बाद में आपको लोगों के साथ डिस्कशन करूंगी। Then भाषा से नीचे दिए गए समरूपी विनात्मक शब्दों के अर्थ लिखिए। अनिल, अनल। अनिल का अर्थ वायु, अनल का अर्थ अग्नि। खा शोक यानी कि दुख, शोक शौक यानी रुचि, गृह यानी कि घर, ग्रह यानी कि नक्षत्र, कोश यानी कि खजाना, कोश यानी तालवैश्य कोश यानी कि शब्दों का भंडार, हंस यानी कि पक्षी, हंस यानी कि हंसने की क्रिया, शेर एक माप, शेर सिंह। तो नीचे दिए गए शब्दों से शब्दों में से दो नंबर, नीचे दिए गए शब्दों में से भाववाचक संज्ञा शब्दों के रेखांकित कीजिए। बालपन, दिन थकान, अधिकार, स्वाभिमान, सम्मान, अपनापन, विष, समानता, अभिमान, सजावट। ये जितने सारे शब्द मैं बोली हूँ या फिर जितने सारे शब्दों के नीचे अंडरलाइन की हूँ, ये सारा का सारा शब्द एक एक भाववाचक संज्ञा शब्द है।
देन तीन नंबर, नीचे दिए गए विशेषण शब्द को उचित विशेष्य से मिलाइए। विशेषण विशेष्य, शानदार यानी कि मकान, सच्चा हृदय, कीमती सामान, महान कार्य, पूज्य पिताजी, अनुकूल परिस्थिति, दाहिनी भुजा, अद्भुत चमत्कार। तो यहीं पर खत्म होती है आपकी सारे चैप्टर की जो क्वेश्चन आंसर। देन ये पर है उपठित गद्यांश, ये इसका रहा क्वेश्चन का आंसर मैं ऑलरेडी लिखती हूँ, आप लोग देख के पॉज करके अपने कॉपी या बुक में फिलअप कर सकते हैं। अगर डाउट है तो मेरे सेक्शन में कमेंट कीजिए ज़रूर, मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगी। देन ये वाक्य वाक्यांश पर आधारित कुछ क्वेश्चन, चार क्वेश्चन दी गई है, इसका भी मैं आंसर लिख दी हूँ, करेक्शन कर करेक्ट साइन लगा दी हूँ, तो आप ये भी देख लीजिए और अपने बुक में कंप्लीट कर लीजिए। अगर कुछ भी डाउट हो क्वेश्चन आंसर में तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर मेरे चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लाइक एंड शेयर करना तो मत ही भूलिएगा। जल्द से जल्द सब्सक्राइब करके साइड पे जो बेल आइकन है ऑल नोटिफिकेशन में साइन लगा लीजिए, तो ताकि जो भी मैं वीडियो पोस्ट करूँ पहले आपके पास नोटिफिकेशन में आ जाए और आप देख सके, कोई भी चैनल कोई भी वीडियो को आप मिस ना करो। देन मैं रखती हूँ आपके प्रिय Sarojini. Tata bye bye, have a good night.